स्वे स्वे कर्मण्यभिरतः संसिद्धिं लभते नरः। स्वकर्मनिरतः सिद्धिं यथा विन्दति तच्छृणु। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने बुधवार के कार्यक्रम में। जन्म कुंडली के आ, दूसरे भाव में जब कौन-कौन से ग्रह बैठ जाते हैं या कैसी-कैसी स्थितियां होती हैं तो विवाह विलंब से दो चार होना पड़ता है। इसी विषय के साथ उपस्थित हूं। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। कार्यक्रम के आरंभ में ही बात बताऊं, अब मैं रोज बोलने लगा हूं, जय श्री कृष्णा, नीचे डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस, और फिर अपने प्रश्न, जिस प्रश्न ने आपको परेशान कर रखा है, ये कमेंट में लिखिए। ये लिखने के बाद डेट ऑफ बर्थ आदि लिख दिया, उसके बाद पसंद का बटन दबा दीजिए। ऐसे कार्यक्रम फैलता है, सुनता हूं। विषय पे लेके आऊंगा और उससे पहले आपको बताऊं कि कार्यक्रम के अंतिम हिस्से में गीता जी के श्लोक का अर्थ भी बताने वाला हूं। बात अभी पितृपक्ष भी चल रहा है और आजकल बड़ी कुंडलियां आती हैं। लड़के बहुत पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, बुद्धिमान भी हैं, धनी भी हैं, कामकाजी भी हैं, फिर भी विवाह नहीं हो रहा, फिर भी विवाह की समस्या है। अब बातें दो बनती हैं। हमारे घर में मांगलिक कृत्य अगर नहीं हो रहा है और मांगलिक कृत्य नहीं होता तो हमारे पितर नाराज होते हैं। जैसे या तो आपके घर में किसी का विवाह नहीं हो रहा, या तो विवाह हो गया है संतान नहीं हो रहा, या तो फिर आपके कामकाज में चक्का जाम है, कुछ निकल ही नहीं रहा है। तो ऐसी स्थितियों में हमें अपने पितरों को शांत करना चाहिए, क्योंकि जब पितर तृप्त होते हैं तभी हमारे घर में नए-नए सुंदर सुंदर कृत्य होते हैं। जैसे कहा गया है कि आ, अगर कोई बहुत परेशान है, अगर उसके जीवन में ऐसा लग रहा है कि जैसे सारी चीजें रुकी हुई हैं, तो उसको सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए। उससे उसके जीवन में सुंदर सुंदर घटनाएं होने लगती हैं और वो आगे बढ़ जाता है। ठीक उसी तरीके से अगर जन्म कुंडली में भी विचार करूंगा, पर पहले आपको थोड़ा सा भाषण दे दूं तो <laughs> कि जन्म कुंडली में तो बात बनती है कि अगर हमारे पितर अतृप्त हैं या फिर आपके पूर्वज जिनका जो क्रियाकर्म है, दाह कर्म या जो उनका जो क्रियाकर्म बोलते हैं, अगर वो अच्छे तरीके से नहीं हुआ है तो फिर वो आपको कुपित होकर के शापित कर देते हैं और वही शापित कुंडली का निर्माण हो जाता है। ऐसी स्थिति में आपके पैसे अटकते हैं, ऐसी स्थिति में आपको मानसिक चिंताएं होती हैं, ऐसी स्थिति में राजनीतिक चिंताएं होती हैं, ऐसी स्थिति में सामाजिक चिंताएं होती हैं, आर्थिक पक्ष कमजोर रहता है, घर में घुसते ही कलह का वातावरण मच जाता है।
और आपस में अनबन बनी रहेगी, घर के सारे लोग एक साथ इकट्ठे होंगे ही नहीं, बड़ी दिक्कत हो जाती है, आपस में मतभेद बना रहेगा, कोई किसी का चेहरा देखना ही नहीं चाहेगा, सारे लोग गुमसुम चुपचाप साइलेंट हो जाते हैं, हर कोई आएगा अपना काम करेगा जाएगा। इससे ज्यादा घर एक सब बस वो एक डेरे जैसा प्रतीत होने लगता है। ये स्थिति अगर आपकी कुंडली में भी बन रही हो तो निश्चित रूप से आपको अपने पितरों की शांति करानी चाहिए। और उस पर मैंने कार्यक्रम बनाया था पितृपक्ष पे कि कम से कम पीपल, बरगद, बेल, तुलसी और अशोक का वृक्ष लगाना चाहिए। उससे पितरों को शांति मिलती है और पितर हमसे कुपित नहीं होते, हमें आशीर्वाद देकर के हमें अभिषिक्त करते हैं। पर अगर जन्म कुंडली में कुछ ऐसे योग बन जाते हैं, दुर्योग बन जाते हैं, जिसके कारण हमारे हमारे विवाह में दिक्कत होती है, और ये दो बातों पे निर्भर करता है, दो नहीं तीन, तीन नहीं चार, चार तो कम से कम। प्रथमतया विवाह के संबंध जो आते हैं वो जन्म कुंडली के दूसरे भाव से आते हैं। अगर आपके जीवन में विवाह की स्थिति कमजोर हो रही है या विवाह देर से होने की स्थिति बन रही है या विवाह में विलंब हो रहा है, तो आपको अपनी जन्म कुंडली के दूसरे भाव को देखना चाहिए। अगर जन्म कुंडली के दूसरे भाव के अधिपति अस्त हैं, विकल हैं, मृतप्राय हैं, डिग्री में 28 से 30 हैं, 25, 26, 27, 28, 29, 30 डिग्री के हैं, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 डिग्री तक हैं, मतलब इतने डिग्री पे अगर आपकी कुंडली में द्वितीय भाव का अधिपति बैठा है, या वो सूर्य के साथ जाकर के अस्त होता है, या वो नीच का है, या वो पाप कर्तरी में है, मतलब द्वितीय भाव के अधिपति जहां बैठे हैं उसके आगे पीछे पापग्रह शनि मंगल शनि राहु केतु आदि का योग बना है, तो ये जो स्थिति होती है, और इसके साथ साथ अगर जन्म कुंडली के दूसरे भाव में शनि मंगल राहु केतु चाहे अपनी ही राशि के क्यों ना बैठे हों, फिर भी, और अगर जन्म कुंडली के दूसरे भाव पे किसी शुभ ग्रह की कोई दृष्टि नहीं है, जैसे मान लीजिए गुरु की दृष्टि नहीं है, यहां से, यहां से या यहां से, या कोई भी शुभ ग्रह अगर उस वहां नहीं देख रहा है, गुरु शुक्र बुध और चंद्रमा में, तो ये कारण बन जाता है विवाह के विलंब होने का। और ये बात और भी तब शुद्धता से लागू हो जाती है जब जन्म कुंडली का पंचम भाव भी खराब हो या जन्म कुंडली का सातवां भाव भी ऐसे ही कुछ परेशानियों से युक्त हो, तो आपको सबसे पहले अपने पितरों की शांति करानी चाहिए, त्रिपिंडी श्राद्ध कराना चाहिए। इसके साथ साथ अपने घर में शिव जी की पूजा करिए, कुल देवता की उपासना आरंभ करिए, उनके नाम पे दीपदान और अमावस्या को आ, कुछ न कुछ उनके नाम पे अवश्य दान करिए। ब्राह्मणों को प्रायश्चित स्वरूप अन्न का दान करिए, वस्त्र का दान करिए, स्वर्ण आभूषण चांदी धातुओं का दान करिए। द्वितीय जो आपकी कुंडली के बनते हो उनसे संबंधित धातु का दान करिए।
क्लियर है? इसके साथ साथ अगर हो सके तो अपने घर में दुर्गा सप्तशती का पाठ अवश्य कराइए। कवच कील अर्गला के संपूर्ण, या फिर आप स्वयं भी अगर चाहें तो प्रत्येक दिन कवच कील और अर्गला का पाठ या दुर्गा सप्तशती का पाठ करें प्रत्येक दिन, अगर हो सके तो एक एक अध्याय का। मैंने इस पे भी कार्यक्रम बनाया था कि दुर्गा सप्तशती का पाठ कैसे किया जाता है, आप लोग जाकर के हो सके तो देख लीजिएगा, उसकी विधि बताई थी। पर बात आती है कि जब जन्म कुंडली के दूसरे भाव में शनि मंगल राहु केतु बैठे हों या द्वितीय अगर कमजोर हो तो विवाह विलंब से होता है। और इसके साधन के लिए अगर आपको अपनी जन्म कुंडली में गुरु भी कमजोर होते हों, जैसे नीच के हों, शुक्र भी कमजोर होते हों, जैसे नीच के हों या अस्त हों या मृतप्राय हों, या जन्म कुंडली का पंचम और सप्तम भाव का अधिपति भी कमजोर और विकल होता हो, तो इन सभी समस्याओं के निपटारे के लिए द्वितीयेश की आराधना और इसके साथ साथ अगर संभव हो सके तो अपने कुल परंपरा से युक्त होकर के अपने कुल देवता की उपासना करिए। और कहीं भी घर से बाहर जाने से पहले एक घी का दीपक अपने घर के मध्य हिस्से में जला करके अपने कुल देवता को प्रणाम करके तब बाहर निकलें। अगर ऐसा करेंगे तो विवाह होने में दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आप चाहे कितने भी कमा रहे हो, करियर तो आपने बना लिया ठेल ठाल करके, कैसे भी करके बहुत ही मजबूती से पैसे के बल पे या जैसे भी हो सका आपने करियर तो अपना बना लिया, बहुत बढ़िया दिल्ली में घर भी बना लिया, दिल्ली बंबई कलकत्ता मद्रास चेन्नई में घर भी बना लिया, पर विवाह के लिए फिर भी महिला या पुरुष की कमी है, हमारे घर में लक्ष्मी का आना नहीं हो रहा है। और कई बार तो ये इतने ज्यादा भयावह हो जाते हैं कि हमारे दिमाग में ये भी विचार डालने लगते हैं कि मुझे विवाह करना ही नहीं है, क्योंकि जन्म कुंडली का दूसरा भाव जब पीड़ित, परेशान और कुपित होता है तो व्यक्ति को विवाह का सुख और उसके इनिशियल जो थॉट होते हैं उसको परेशान करता है। क्लियर है? बहुत ज्यादा कार्यक्रम बड़ा नहीं है, पर अब आइए आपको गीता जी के श्लोक का अर्थ बता देता हूं। गीता जी के 18वें अध्याय के 45वें श्लोक में भगवान ने ये बात कही, अपने अपने कर्मों में रत रहता हुआ अगर व्यक्ति अपना कर्म पहचानता है, अपनी योग्यता जानता है, अपने वर्ण को जानता है और उसकी समझ रखता है, और जैसे जो क्षत्रिय को बताया गया है वो करे, जो वैश्य को बताया गया है वो करे, जो शूद्रों को बताया गया है वो करे, जो ब्राह्मणों को बताया गया है वो करे, तो वो कभी भी परमात्मा को प्राप्त कर लेता है और वो निश्चित रूप से सिद्धि को प्राप्त करता है, जिसे कि परमात्मा ही कहा जाता है। सिद्धियों का प्राप्त होना मतलब परमात्मा को प्राप्त होना। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।